अब बहुत सारे लोगों का ये प्रश्न है कि सर Offline Marketing कैसे की जाए कि हमारे बिजनेस में भी आसानी से हम स्केलेबल बिजनेस बना सकें या अपने बिजनेस में सेल्स के वॉल्यूम को बढ़ाकर अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकें। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक्सपोर्ट करती है और आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी एंड डीलरशिप शोरूम है। इस बिजनेस के सेटअप को डेवलप करने के लिए ना हमने ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों तरह की marketing का सहारा लिया। तो आज हम बात करेंगे Offline Marketing के बारे में, कौन-कौन से ऐसे तरीके हैं जिससे आप Offline Marketing सही तरीके से सही ग्राहक के लिए करके आसानी से सेल्स को ग्रैब कर सकते हैं। क्योंकि आप लोग एक बात को अच्छे से जानते हैं कि कोई भी marketing स्ट्रेटेजी अपनाई जाए, marketing में बहुत बड़ा बजट खर्च होता है और बजट खर्च करने के बाद भी डिजायर्ड रिजल्ट अगर ना आए तो कहीं ना कहीं वो जो मोटिवेशन ऑफ marketing है ना वो डाउन हो जाता है। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि marketing ऐसे की जाए जहां low cost marketing में ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स के वॉल्यूम को बढ़ाया जा सके। तो आज हम बात करते हैं Offline Marketing के बारे में। अब Offline Marketing को करने से पहले ना हमें कुछ फ्रेमवर्क करना होता है, कुछ बहुत सारा काम करना होता है ताकि हम आइडेंटिफाई कर सकें कि हमें राइट marketing करनी कहाँ पर है। फॉर एग्जाम्पल, एक बोर्ड मैंने एडवर्टीजमेंट का देखा, वहां पर लिखा हुआ था learn English reading and writing, English में लिखा हुआ था। अब सोचिए अगर एक व्यक्ति ये लाइन ही पढ़ लेगा कि अंग्रेजी लिखना और पढ़ना सीखिए, तो वो व्यक्ति उस लाइन को पढ़ने के बाद क्या आपके पास पढ़ने के लिए आएगा? नहीं ना। वहां क्या लिखा होना चाहिए था कि अंग्रेजी लिखना व पढ़ना सीखिए, और ये बात हिंदी में लिखी होनी चाहिए थी ताकि हर व्यक्ति उस बात को समझ सके। Offline Marketing भी कुछ ऐसा ही काम करती है कि अगर गलत तरीके से marketing की जाए तो आपको रिजल्ट नहीं मिलता। तो सबसे पहला काम क्या करना है, identify your specified target customer. सबसे पहले अपने कस्टमर को आइडेंटिफाई करो कि जो टारगेटेड कस्टमर आपका है कि क्या वहीं ठीक उसी जगह पर आप विज्ञापन कर रहे हैं या नहीं। यदि नहीं तो रिजल्ट नहीं मिलने वाला। उसके लिए करना क्या है, नो द डिजायर, कि कौन से ऐसे लोग हैं जिनके मन में आपके प्रोडक्ट या आपके सर्विसेज को खरीदने की इच्छा है या इस तरह की ज़रूरत है कि उसमें आपका प्रोडक्ट या सर्विस इस्तेमाल हो रही है। नेक्स्ट जो आपको चेक करना है वो चेक करना है परचेजिंग पावर। देखिए बहुत सारे लोगों की इच्छाएं तो बहुत बड़ी होती हैं पर उनके पास खरीदने के लिए पैसे नहीं होते, तो इच्छाओं को पूरा करने के लिए पैसे की पावर होनी चाहिए। तो आपको ये समझना है कि जिस ग्राहक के लिए आप प्रोडक्ट बनाने वाले हैं, क्या वो व्यक्ति जो इसका प्रोडक्ट को या सर्विस को लेने की इच्छा रखता है उसके पास पैसा खर्च करने की क्षमता भी है? यदि हाँ तो वही आपका राइट कस्टमर होने वाला है। उसके बाद रेडी टू स्पेंड। अब कई बार ये देखा गया है लोगों के पास पैसा तो होता है लेकिन वो उस इच्छा पर खर्च करने के लिए तैयार नहीं है। अगर आप ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई कर लें जिनके मन में इच्छा भी है और उनके पास परचेजिंग पावर भी है और वो लोग उस पैसे को उस प्रोडक्ट या सर्विस के लिए खर्च करने के लिए भी तैयार हैं, तो ऐसे व्यक्तियों के इर्द गिर्द यदि आप विज्ञापन करते हैं तो आपको रिजल्ट बहुत बेहतर मिलेगा। अब विज्ञापन करने के लिए इंपॉर्टेंट बात क्या है कि ऐसे लोग आपको मिलेंगे क्या, तो identify the way वेयर टू फाइंड क्लाइंट. सबसे पहले आप ये आइडेंटिफाई करें कि ऐसे ग्राहक आपको कहाँ मिलने वाले हैं और उसके लिए एक स्ट्रेटेजी है जिसको हम हमारी कंपनी में ए टू आर स्ट्रेटेजी बोलते हैं। नंबर वन, अवेलेबल। ऐसा व्यक्ति कहाँ अवेलेबल होगा, सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना है। देखिए, हर प्रोडक्ट या सर्विस का यूजर ना अलग तरह का है। मान लीजिए आप स्कूल से, स्टूडेंट से, एजुकेशन से रिलेटेड कोई प्रोडक्ट बनाते हैं तो वो कहाँ अवेलेबल होगा? इंस्टीट्यूट्स में अवेलेबल होगा या कॉलेजेस में अवेलेबल होगा या जो स्कूल्स है उसके आसपास अवेलेबल होगा। उसके बाद एक्सेसिबल, कि वो कंज्यूमर जहां वो अवेलेबल है क्या वहां तक आपकी एक्सेस है या नहीं। फॉर एग्जाम्पल, आपको ये तो पता लग गया कि मेरा जो कंज्यूमर या जो क्लाइंट है वो स्कूल में है, लेकिन स्कूल के अंदर जाने की मुझे परमिशन नहीं है, तो ऐसी एक ऐसे विज्ञापन आप कर पाएंगे। तो आपको क्या देखना है, एक तो वो अवेलेबल कहाँ पर है और दूसरा क्या वो व्यक्ति आसानी से एक्सेसिबल है या क्या वो जगह एक्सेसिबल है, यदि हाँ तो वहाँ कैसे पहुँचा जाए, ये संसाधन भी आपको ढूंढने होंगे। अगर आप अपने प्रोडक्ट को और अपनी सर्विसेज को सही कस्टमर तक पहुंचाना चाहते हैं तो अवेलेबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी और रीचेबिलिटी, इन तीनों चीज़ों पर भी आपको काम करना होगा। आपको ये देखना होगा कि वो ग्राहक कहाँ अवेलेबल है, उसको कैसे एक्सेस किया सकता है और वहाँ तक कैसे पहुँचा जा सकता है। अब ऐसे ग्राहक आपको कहाँ मिलेंगे, उसके लिए आपको आइडेंटिफाई करना है ऐसा प्लेस जहाँ उस तरह के लोग हों। जैसे क्या वो कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स के आसपास मिलते हैं या किसी इंडस्ट्री या इंडस्ट्रियल एरिया में मिलते हैं या रिलीजियस इंस्टीट्यूशन में मिलते हैं, जैसे इस्कॉन टेम्पल है, बालाजी टेम्पल है, साईं बाबा मंदिर है। रिलीजियस प्लेसेस पर भी लोग एक दूसरे से इसलिए मिलते हैं कि वहाँ पर हम बिजनेस कर सकें। और कई लोग अपने प्रोडक्ट या सर्विसेज को ऐसी जगह भी डिस्प्ले करते हैं जहाँ से उनके साथ लोग संपर्क आसानी से कर सकें। इसके अलावा आपको देखना है कि बिजनेस एसोसिएशंस हैं जिनके माध्यम से आप मिल सकते हैं। आज पूरे वर्ल्ड में बहुत सारी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन बनी हुई हैं, छोटे-छोटे डिस्ट्रिक्ट्स में, जोन्स में, स्टेट्स में, नेशनल लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन बनी हुई है। तो क्या आपका ग्राहक आपको वहाँ पर मिलता है? या सोशल ऑर्गेनाइजेशन जैसे लॉयंस क्लब है, रोटरी क्लब है, बैनियन ट्राइब है, बी एन आई है, बिजनेस नेटवर्किंग क्लब है, तो ऐसे बहुत सारे ऐसे ग्रुप हैं जहाँ पर आप आसानी से लोगों से मिल सकते हैं। कई बार आपने देखा स्पोर्ट्स क्लब बने हुए हैं, एंटरटेनमेंट क्लब बने हुए हैं, या कपल क्लब बने हुए हैं, फैमिली क्लब बने हुए हैं, तो इस तरह के क्लब में भी लोग आपको मिलते हैं। एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस जो हैं, अगर आपका जो टारगेटेड ऑडियंस है कहीं पढ़ता है एजुकेशन में, तो एकेडमिक इंस्टीट्यूट्स कहाँ पर हैं, कम्युनिटी सेंटर्स जहाँ पर लोग आपस में मिलते हैं, बैठते हैं, बातचीत करते हैं। तो आपको ये प्लेस आइडेंटिफाई करना है। जैसे आप वो प्लेस आइडेंटिफाई करेंगे तो उन प्लेसेस पर आपको अपनी सर्विसेज या अपने प्रोडक्ट्स को लेकर जाना है। और वो कैसे होगा? Get in touch by direct contact. आप लोगों से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आएँ। और डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आने का तरीका ये नहीं है कि वहाँ जाकर आप एडवर्टीजमेंट करने लग जाएँ, वहाँ जाके आप अपने प्रोडक्ट के बारे में बताने लग जाएं। आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में कैसे आएंगे? आप कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी करें जिससे लोग आपके साथ इन्वॉल्व हों। जैसे कोई ना कोई आपने कॉम्पिटिशन एक बना दिया कि भाई इस तरह का हम एक कंपटीशन करने वाले हैं। जैसे जिम्स में देखा जाता है, जो फूड सप्लीमेंट कंपनी है, जो डाइट सप्लीमेंट कंपनीज हैं, वो जिम में जाती हैं, छोटे छोटे कंपटीशन कराती हैं कि आज पुशअप कंपटीशन है, आज डेडलिफ्ट कंपटीशन है, आज स्क्वाट्स कंपटीशन है, तो छोटे छोटे कॉम्पिटिशन्स कराती हैं। आप देखिए कॉर्पोरेट कंपनीज के बाहर या कॉर्पोरेट कंपनी के ऑफिसेज में कई ब्रांड्स आते हैं और अपने प्रोडक्ट से संबंधित ऐसी एक्टिविटी कराते हैं कि लोग उनसे कंपटीशन में जीतने के बाद वो प्रोडक्ट या सर्विस लेते हैं। मतलब कहीं ना कहीं आपका प्रोडक्ट कंज्यूमर तक पहुंचता है। उसके बाद में कॉन्टेस्ट होते हैं कई तरह के कि भाई फॉर एग्जांपल हमारा मॉडुलर किचन का बिजनेस है तो हम लोग क्या करते हैं, रेसिपी बेस्ड कॉन्टेस्ट करते हैं कि आप रेसिपी बनाएं, उसको हमें शेयर करें और हम उसको वर्ल्ड वाइड एडवर्टाइज करेंगे और जिसकी रेसिपी सबसे ज़्यादा लोग पसंद करेंगे उस वीडियो पर, उस पे आने वाले कमेंट्स के आधार पर या उस रेसिपी को जब लोग पसंद करेंगे तो उसमें हम एक विजेता घोषित करेंगे। तो कॉन्टेस्ट भी कर सकते हैं इस तरह के। उसके अलावा एंटरटेनमेंट प्रोग्राम भी कर सकते हैं। आप देखिए कई बार आपने देखा है कि सोशल प्लेसेस पर बहुत सारे एंटरटेनमेंट बेस्ड प्रोग्राम होते हैं, वहाँ पर अवार्ड एंड रिवॉर्ड रिकॉग्निशन भी होती है लोगों की, ग्रुप मीटिंग भी करते हैं जिसमें लोग आपस में मिलें, एक दूसरे से बातचीत करें और कंपनी अपने प्रोडक्ट या सर्विस का डेमोन्स्ट्रेशन भी वहाँ पर करे और अपने प्रोडक्ट के बारे में उनको बताए। तो ये एक तरीका है। दूसरा, शोकेस योर प्रोडक्ट, ये भी एक तरीका है। आप अपने प्रोडक्ट्स या सर्विसेज के बारे में इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, अपने प्रोडक्ट को शोकेस भी कर सकते हैं। जैसे आप सैंपल स्प्रेड ओवर कर सकते हैं, आप ट्रायल पैक देख सकते हैं। जैसे आप देखिए कि जो माउथ फ्रेशनर बेस्ड कंपनीज हैं जो प्रोडक्ट्स बनाती हैं वो माउथ फ्रेशनर्स के सैंपल्स देती हैं। फूड इंडस्ट्री बेस्ड कंपनीज हैं वो टेस्टर देती हैं, सैंपल देती हैं कि आप चेक करो, टेस्ट चेक करो, है ना। उसके अलावा एक्सपीरियंस सेंटर्स भी होते हैं। जैसे मान लीजिए गेमिंग जोन है तो वहाँ पे एक्सपीरियंस सेंटर में उन्होंने कहा कि ठीक है आप हमारे गेमिंग जोन में आओ, वहाँ एक्सपीरियंस करो। कोई एक्टिविटी बेस्ड है जैसे जिम है, एक free one day trial, two day trial भी देते हैं, है ना। डांसिंग एंड एरोबिक क्लासेस हैं वो भी ट्रायल देते हैं। तो आप कैसा एक्सपीरियंस सेंटर आपने बनाया जहाँ पर आप अपने लोगों को, उन लोगों को इन्वाइट करके एक एक्सपीरियंस दे सकते हैं। उसके अलावा टेस्टिमोनियल बेस्ड marketing भी कर सकते हैं कि आप ऐसी जगह पर जाके अपने एग्जिस्टिंग क्लाइंट्स को वहाँ इन्वाइट करें, वहाँ से उनका टेस्टिमोनियल लें, या रिकॉर्डेड टेस्टिमोनियल स्क्रीन पर, लैपटॉप पर, वीडियोस के माध्यम से उनको दिखाएं। अपने प्रोडक्ट को जैसे भी आप शोकेस कर सकते हैं ना, उसको शोकेस करें। जब आप अपने प्रोडक्ट को एंड यूज़र तक शोकेस करके दिखाएंगे तो वो व्यक्ति कहीं ना कहीं आपके प्रोडक्ट और आपके ब्रांड से अवेयर होगा और अपनी ज़रूरत के हिसाब से आपके प्रोडक्ट को खरीदने के लिए तैयार होगा। तो ये था फ्रेंड्स, एक बिजनेस में अगर Offline Marketing करनी है तो सबसे पहले राइट कस्टमर तक कैसे पहुंचे, राइट कस्टमर तक पहुंचने के बाद अपने प्रोडक्ट या सर्विस को कैसे डेमोन्स्ट्रेट करें और उसके बाद कैसे उस डील को कन्वर्ट करें। अगर आप इन मेथड्स का इस्तेमाल अपनी इंडस्ट्री में करते हैं तो आसानी से आप बहुत सारे कस्टमर्स तक पहुंच सकते हैं और डिजायर्ड कस्टमर तक अपने प्रोडक्ट या सर्विसेज को पहुंचा सकते हैं। इसके अलावा आपके मन में बिजनेस से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।